हेलो फ्रेंड्स फिर से स्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल जंगली भोजन में तो आज का हमारा रेसिपी है जारखंड का फेमस सेत्वा का सबजी जो जारखंड के नदियों और तलाबों में असानी से मिल जाते हैं तो चलिया मिलकर बनाते हैं आज का रेसिपी सित्वा तो चलिया मिलकर बनाते हैं आज का रेसिपी तो चीखी तो पुष का रेसिवास से चीखी का स frencherved properly सबट्व essere हुआएएएएएएएएएएएएएएएएएए हुष का का रेВО-पुष का रेसिवास थ twitch मत का रेसिपीガ बनाते हैं का रेसिए वास स reproduce भीया मिलतावेएँ तो अभी हमको थोड़ा ही से मिला है आज बढ़िया मिला है ना सेत्रा हुँँआ आस तो एक जोला लगभग हो ही गिया अभी हम एक जोला है अभी बोल करने के लिए चड़ाएंगे प्यांच को भी बारिकी से हम लोग काट लेंगे हमारा प्याज अच्छी तरीका से कट चुका है खुद से पिशा हुआ मसाला है इसमें थोड़ा मसाला पाउडर एड़ करेंगे हलका धनिया मिक्स मसाला इसमें हलका डालेंगे हलका हल्दी काली मीर्स पाउडर हलके में और लाल मीर्स हलकिस डालेंगे अब इसे अच्छी तरीका से मिला लेंगे अच्छी तरीका से मिला लेंगे अच्छी तरीका से मिक्स हो चुका है अच्छी तरीका से बोईल हो चुका है अभी हम इसे उतार देंगे अच्छी तरीका से बोईल होके इसका मुँ खूल चुका है अब इसे हम लोग निकाल लेंगे बाहर ऐसं क्राणद है यह ज़्यल्य देखता खाली बड़ा है छोटा छोटा बाता रहना अभी निकल रहे है दिकता बड़ा है और मांस खाली ठोटा निकल रहा कम-कम देखे लगा था कि बहूर जादे निकल झाखता आज करह देखने नहीं लग रहा था बनने के बाद पता चलेगा, खाने से तो मज़ा ही आता है, आज का पैशा बनता है, उसको देखेंगे. सेत्वा हमारा छिल के तयार हो गया है, अच्छे से छिला गया है. हमारा सेत्वा ध्वा के अभी फ्रेश हो चुका है, आज हमारा जल चुका है, अभी इसमें कड़ाई चड़ाएंगे, कड़ाई गरम होने के लिए, दाई गरम हो गया हमारा, अभी तेल डालेंगे, सरसो तेल का योज कर रहे है हम लोग. तेल गरम हो गया हमारा, तो सबसे पहले तेश पता डालेंगे इसमें, दाल चीनी, फिर लॉंग डालेंगे, और दो इलाई चीव, हलका जीरा डालेंगे, कटा हुआ लस्चुन, इसके अच्छे से लाल होने बेंगे भी है, यहां हमारा अच्छे से लाल हो चुका है, अब इसमें मसाला बेंगे, इसमें मसाला पाउडर भी मिलाया हुआ है, अभी इससे अच्छे से लाल होने तक बुनेंगे, यह है सेत्वा का मेट, इसे और मसाले को अभी साथ में पकने देंगे, इससे अच्छे से पकने के लाभी ढख देंगे, ढखने से यह जल्दी पकेगा, खाना खाने के हम लोग पत्ते का इस्तिमाल करेंगे, इसे बोलते हैं पत्ता का पिलेट, इसे सील के बनाया जाता है, इस तरह डंटे से, से अच्सला का लंगे, इसे भी से और माँने से औरी देंगे, इसे इसे से इसे, इसे समयेन के लाग रसयार कि शेत इसतिमाः, यह जड़ğin में आक्राशअचि के ऱलोग देंगार के हम कीता च् 얼마 पक्लाबUNG HAँ सवाद अनुसा नमक डालेंगा भीजना थोड़ा पानी आड़ कर देता है वेज में अगद चानि अदबल whाँना नमक नम में करीज लोग थोड़ाद जर्फली यजी लोड़ सवाद पहले कर दो खालेंगा प्रॉट you हमारा रेसिती अभी बन के तयार हो गया है सबजी का टेस्ट बनाने के लिए हम लोग धनिया पत्ता के यूज़ करेंगे अभी हमारा रेसिपी बन के रेड़ी है अभी हम इसे प्लेट में परोशेंगे तेस्टर के बताते हैं कैसा बना हुआ है कि अभी हम एत्स प्लेट मतें प्लेट का वपता रेसिते हैं Yoo चाहन में इसिंग के मता है डेर द़िपनी नरी प्लेट मारा रेसिपी पलामी। यह तेश्टी है चिकन की तरह लग रहा है जैसी चिकन मज़ा है आप लोग भी ट्राइ करके देखिए फिर बत लाईएगा कैसे लगा कमेंट करके मासालो रस्टोपी एफाना अचास बाला अचास मुझ देखिकन पिस्टी तो हम आनना पड़े रहा हुआ लखता है तेरा हापका सवाद मेरा हापका किलने है सबों का हापका है दोनों तो मिलका ही बना है ना जब है आनना पता तर लखता है तो रहादा लेड़िंग दो हम आना पता लेड़िंग म kभणरो दोम आनना मज़ आगया खाने में इसका मीठ ना टेस्टी हो कही है दिक्ता बड़ा सा है मरला मीठ निगलेगा छोड़ कम बड़ा ना लेकिन टेस्ट लगेगा वही जुर्दार मज़दार अब पत्ता का प्लेट में भी खाने से टेस्ट बढ़ जाता है कि टेस्ट और बढ़ जाएगा अच्छा सवादा प्लेट अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें रुकिये रुकिये रुकिये, एक बात और, हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताएं कर्या हमारा वीडियो आपको काईन करें रुकिये रुकिये, सब्सक्राइब यतितान करें भुकिये रुझ रूर साथ